तो आज हमारे बीच एक बहुत ही फेमस पर्सनालिटी है। ये एक संस्था से जुड़े हैं जिसका नाम है Alcoholic Anonymous. Alcoholic Anonymous यह एक संस्था, एक सोशल Organization है which is across 183 countries. इसके पूरे देश, उसके पूरे Global में अराउंड 30 लाख Members है। इंडिया में इसके अराउंड चालीस हज़ार मेंबर है। अ, हमारे बीच में आज मिस्टर पूषण करके है जो इस Organization के ट्रस्टी है और ये एक सर्विस डेलीगेट है जो इंडिया से अपॉइंट हुए हैं इंडिया को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो मैं मिस्टर पूषण का स्टेज पे ज़ोरदार तालियों से स्वागत करना चाहूँगा।
दोस्तों, शराब ये विषय हमेशा से ही एक एंटरटेनमेंट का विषय रहा है। यानी केशव मुखर्जी से लेके अमिताभ बच्चन तक या कोई भी शायद सिनेमा का कलाकार ऐसा होगा जिसने एक दफ़ा तो भी किसी न किसी फिल्म में शराबी का काम नहीं किया होगा। And they have provided us a lot of entertainment. अभी आ, मैं रोटेरियन भी हूँ और कल रोटरी का नया साल शुरू होता है, तो कल हमारे यहाँ पर एक पार्टी हुई। इस पार्टी में सभी उपलब्ध थे, कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट्स थे, कोई डॉक्टर्स थे, कोई सर्जन्स थे, कोई लॉयर्स थे, और सभी शुरुआत में एकदम formal, well dressed, tie Y suit वूट में सबको ग्रीटिंग वीटिंग, good evening sir, good evening madam वगैरह चल रहा था। फिर एक दो पेग होने के बाद में हाय पर्सनल नाम वगैरह पे जरा आ गए। फिर और एक दो पेग के बाद में पीठ थपथपाना और नाचना वाचना शुरू हो गया। और बाय the time मेरे ख्याल से पार्टी जब भी फुल फ्लो में कलर में आ गई, नौ साढ़े नौ बज गए थे, तो हमारे यहाँ के एक फेमस सर्जन नागिन डांस कर रहे थे फ्लोर पे। अभी आ, ये क्या होता है, क्यों हम लोग शराब पीते हैं? हम लोग शराब पीते हैं क्योंकि हम अपने आप को भूल सके, क्योंकि हम अपने Tension को, स्ट्रेस को थोड़ा बहुत कम कर सके, क्योंकि हम अपनी थकान को, अपनी परेशानियों को थोड़े समय के लिए क्यों नहीं भूल के दोबारा एक केयर फ्री, केयरलेस जिंदगी जी सके। लेकिन इससे पहले मैं एक सवाल पूछना चाहूंगा, कि हमें यहाँ पर आज बैठे हुए जो लोग हैं, इनमें से कितने लोगों ने अभी तक शराब के आनंद का सैंपल किया है, शराब को टेस्ट किया है? Have you ever tested an alcoholic beverage? You have the key pads in your hands, आप प्रेस करें,
कीपैड
पे पैड दबाइए, पैड दिया है ना आपको।
हेलो, कीपैड अब आप दबा सकते हैं।
Okay, so 56% of the people have tested the pleasures of alcohol. अब that is fine, actually ये एवरेज काफी कम है, लेकिन वो शायद हमारे हॉल में आज औरतें ज्यादा है, इसके लिए शायद ये एवरेज ऐसा दिख रहा है। लेकिन वर्ल्ड हेल्थ Organization का एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टैटिस्टिक्स है, हर 100 पीने वालों में से लगभग 10 से 12% शराबी बन जाते हैं। यानी कि इस हॉल में अभी अगर हमारे बीच में अगर 100 लोग बैठे हुए हैं जिन्होंने शराब टेस्ट की हुई है, तो उनमें से शायद 10 या 12 लोग ऑलरेडी Alcoholic है या होने की शक्यता है। Now that is a very very alarming statistics. Uh, मुझे बताइए, uh, आपकी पीने की फ्रीक्वेंसी क्या है? जो लोगों ने अभी यहाँ पर, uh, क्लिक किया है कि हमने टेस्ट किया है, तो दूसरा सवाल ये बनता है कि मेरी पीने की फ्रीक्वेंसी क्या है? Can you have a look at the second question please? So आप में से कुछ लोग होंगे जो रोज अपनी थकान मिटाने के लिए एक आध दो पेग पीते होंगे, कुछ लोग हफ्ते में एक दफा पीते होंगे, किसी ने महीने में एक आध दफा, तो कोई सिर्फ होली, दिवाली, न्यू ईयर, गटारी अभी आ ही रही है। Please click your pad. Okay, तो यहाँ पर बहुत अच्छे लोग बैठे हुए हैं सब। So 70%, 71% of the people feel that once in a while they drink, and so they are very, very safe and they are very, very protected. Yes, you are. क्योंकि it's only the exposure. जितना आप शराब के साथ में एक्सपोज होंगे उतनी शक्यता ज्यादा है कि आपके अंदर Alcoholic जीन क्रिएट होगा या Alcoholic जीन एक्टिवेट होगा, Alcoholism की शुरुआत होगी।
मैं अगर एक एक वर्ड आपको पूछता हूं कि क्या आपने, मैं शराबी या Alcoholic ये वर्ड जब भी बोलता हूं तो आपके नजर के सामने क्या पिक्चर खड़ा रहता है? आपको शायद कोई ऐसा आदमी दिखता होगा जिसके, जिसने शायद हफ्ते भर से नहाया नहीं है, उसके कपड़े मैले हैं, आंखें लाल है, बाल कोम नहीं किए हैं, जो रास्ता नापते हुए घूम रहा है, जो शायद काम धंधा नहीं करता है, अपने बीवी बच्चों को मारता है, उनके पास से पैसे छीन के लेता है, उसको किसी की पड़ी नहीं है, ही is extremely selfish. और लोगों ने समझाने का लाख प्रयास करने के बाद भी इसमें साले में चर्बी है। यही आपके सामने इमेज होगी। मैं ना नहीं कहता हूं, Alcoholism के जो अलग-अलग फेसेस है उनमें से ये एक फेस जरूर है। लेकिन दोस्तों, मैं आपके सामने एक दूसरा पिक्चर भी रखना चाहता हूं। मैं, अ, मेरे पेरेंट्स, मेरे फादर, अ, हाईकोर्ट जज थे, एलएलएम थे। मेरी माँ 1955 में एमए इन इंग्लिश थी। तो एक सुसंस्कृत घर में मेरा जन्म हुआ था। इसके बावजूद लगभग, अ, उम्र के दसवें बारहवें साल में मैं जब ये आजू-बाजू में देखता था कि बहुत सारे लोग ये लाल रंग का कुछ ड्रिंक पीते हैं और उनको बहुत मजा आता है। मैंने देखा था कि मेरे पिताजी जो आमतौर पर बहुत सीरियस व्यक्ति थे, जब भी कभी वो पार्टी होती थी और वो जो लाल कलर का लिक्विड जब भी पीते थे ना, तो एकदम मजाकिया बनते थे, हंसते थे। मैंने एक्चुअली उनको एक दफा डांस भी करते देखा था। और मैं हमेशा मेरे मन में कुतूहल था कि ये क्या चीज है, I want to try this. मेरे मन में हमेशा से ही कुतूहल था कि मुझे भी ये मजा एंजॉय करना है। मुझे लगा था ये कुछ अच्छा एकदम टेस्टी मीठा सा ऐसा कुछ द्रव्य होगा। सो, जैसे पहला मौका आया, वो मैं और मेरे से एक चार पांच साल बड़े बच्चे सब हम लोग कोई क्रिकेट का मैच वगैरह खेला था और फर्स्ट ड्रिंक जिसको बोलते हैं कि मैं एक ग्लास बियर ये बच्चे लोग के साथ में पिया। अभी जब भी वो बियर पिया तो ना मुझे उसका टेस्ट पसंद आया, ना मुझे उसका असर पसंद आया, क्योंकि मुझे चक्कर आने लगा। शायद दिन भर मैं धूप में खेला था इसके वजह से था, चक्कर आने लगा, मुझे वॉमिटिंग जैसा सेंसेशन हुआ और मुझे तकलीफ हुई, मेरे को वॉमिटिंग हुआ और मेरे को कैसे वैसे वो दोस्त लोगों ने मेरे घर तक छोड़ दिया और वो चले गए। मैं सो भी गया। अगले दिन उठा और मैं सोचा कि जिंदगी में दोबारा शराब को हाथ नहीं लगाऊंगा। क्या है कि इसमें ना टेस्ट अच्छी है, ना स्मेल अच्छा है, ना कुछ असर अच्छा है, क्यों लोग पीते हैं? उस डर के चक्कर में कुछ साल निकल गए और फिर मेरा जो बढ़ता हुआ बच्चा, मैं लगभग कॉलेज की उम्र तक आ गया था और मैं सोचने लगा कि पूरी दुनिया एंजॉय करती है। मेरे फादर को मैंने एंजॉय करते देखा है, ब्रदर को एंजॉय करते देखा है, दुनिया को एंजॉय करते देखा है, पिक्चरों में देखा हुआ है, तो ये चीज तो खराब हो नहीं सकती। मेरे को पीने को नहीं जमा, यानी प्रॉब्लम मेरे में होगा। So I realize that I need to learn how to drink. क्या अगर मुझे ये एंजॉयमेंट करना है तो मुझे सीखना पड़ेगा ना, ये कड़वा चीज बिना मुंह बिगाड़े अंदर उतारना आसान थोड़ी है। और जब दूसरा मौका आया, तब तक शायद मेरी उम्र बढ़ चुकी थी इस वजह से, या शायद मैं थोड़ा सा संभल के पी रहा था इसलिए, लेकिन ये एक पार्टी थी, मेरे भाई की बर्थडे पार्टी थी और ढेर सारे लड़के लड़कियां आए थे और वो सब वो सैटरडे नाइट फीवर वाले वो दिन थे और वो इंग्लिश म्यूजिक और वो धुंधला सा एटमॉस्फेयर और वो थोड़ी सी शराब, और उसने मेरे स्वभाव पे मैजिक सा कर दिया। मैं वैसे तो एक थोड़ा सा शर्मीला टाइप का लड़का, आसानी से बोल भी नहीं पाता था, उसमें मराठी मीडियम में पढ़ा हुआ तो इंग्लिश बात करने की तकलीफ, और वो इंग्लिश म्यूजिक और वो सब वो जेवियर्स और कॉन्वेंट एंड कैंपियन के पढ़े हुए बच्चे लोगों के बीच में मैं जब भी उनके बीच में सडनली मैं उनके सबके बीच में डांस कर रहा था और इंग्लिश बोल रहा था और उनके साथ गप्पे मार रहा था और वो लड़कियों के साथ में हाथ भी मिला रहा था, और मुझे मालूम ही नहीं था कि ये सब मेरे अंदर है। सब लोगों को बड़ा मजा आया कि उन्होंने मेरा ये रूप देखा तो उनको बड़ा मजा आया और they said कि अरे भूषण यार, तू तो बड़ा मजाकिया आदमी है। अरे मुझे भी मालूम नहीं था मैं इतना मजाकिया आदमी हूं। For the first time I discovered myself कि मेरे अंदर कुछ छुपी हुई दूसरी भी पर्सनालिटी है, ये मुझे मालूम नहीं था। और वो पर्सनालिटी मुझे अच्छी लगी, वो कॉन्फिडेंट, वो हर चीज जो चाहे वो चीज कर सकने वाली पर्सनालिटी मुझे अच्छी लगी और इसीलिए मैंने शराब के साथ दोस्ती करना चाहा। So if I see my journey with alcohol, it goes through four different stages. The first stage was of friendship.
यानी पहले जो शराब के प्रति मन में डर था, वो डर जाने के लिए पहले दोस्ती करना जरूरी था। तो मैंने पहला छोटी छोटी पी के देखी, फिर इसमें वो डाल के और उसमें ये डाल के पी के देखी, फिर उसकी टेस्ट कड़वाहट कम करने का कोशिश करके देखा। सो अलग-अलग प्रयास करके मैं इसको कैसे I can become comfortable with this new substance in my life, इसके ऊपर मेरा फोकस था। धीरे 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 दो साल के अंदर मेरा डर निकल गया और फिर वो दोस्ती का रूपांतर जो है वो प्यार में हो गया। अब मुझे शराब का नशा अच्छा लगने लगा था। अब मैं दोस्तों का इंतजार करता था कि कैसे हमारी पार्टी जमेगी, कैसे हमारी टीम जमेगी और कैसे हम लोग एंजॉय कर पाएंगे। अब वो न पीने वाले लोग ये फालतू है और पीने वाले लोगों का एक अलग सा ग्रुप बनने लगा था। अब मैं और मेरे जैसे लोग, अभी शराब के बारे में डर तो चला ही गया था, बल्कि एक्स्ट्रा confidence आ गया था। अब मैं शराब पी के अच्छा बोल सकता हूं, अच्छा गा सकता हूं, अच्छा नाच सकता हूं, अच्छा एक्टिंग कर सकता हूं, हर चीज मैं शराब पी के कर सकता हूं, ऐसा confidence अंदर उभर आया था। मुझे ऐसे लगा था कि मेरे जो कमजोर पर्सनैलिटी को जैसे कुबड़ी का सहारा होता है वैसे शराब का सहारा मिल गया था। और शराब ने हर इवेंट में, हर चीज में मुझे अच्छा ही साथ दिया। मैंने शराब को स्पोर्ट के साथ मिला के देखा, मैं बहुत अच्छा स्पोर्ट्समैन बन गया। मैंने शराब को स्टडी के साथ में मिक्स करके दिखाया, मैंने फर्स्ट क्लास एजुकेशन किया। मैंने शराब को मेरे इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स के साथ जोड़ के देखा और मैंने देखा कि मैं अननोन लड़कियों से भी बात करने लग-, लगा था और मैं, मैं बहुत फ्लुएंटली इंग्लिश बात करने लगा था। सो I felt कि मेरे सभी इस सक्सेस का जो क्रेडिट है वो शराब को जाना चाहिए। तो शराब मेरे लिए कुछ बुरा कर ही नहीं सकती है। अब इतना विश्वास तो एक भक्त का उसके भगवान पे ही होता है। So the final stage of my drinking was कि मैं शराब के प्रति मेरा भक्ति का रिश्ता बन गया। इसका मतलब मेरे जीवन में कोई भी समस्या आई तो शराब के सहारे मैं उसे निपटा सकूंगा। फिर वो मुश्किल चैलेंज इंटरव्यू का क्यों ना हो, या कोई क्लाइंट को हासिल करने का क्यों ना हो, या कोई मेजर कैंपेन बेचने का क्यों ना हो, या मेरे जीवन में कोई भी आने वाला Obstracal जहां पर भी मैं कम पड़ सकता हूं ऐसा मुझे लगे, वहां पर मैंने शराब का जोड़ दे के देखा and usually nine out of ten times I was successful. तो मेरी श्रद्धा बैठ गई कि मैं, there is no obstacle in this world that me and my alcohol can not solve together. लेकिन प्रॉब्लम ऐसा हुआ कि मेरा शरीर इतने साल, दस बारह साल पीते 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 मेरा स्टैमिना बढ़ चुका था, मेरा बॉडी का टॉलरेंस बढ़ चुका था। पहले जो इफेक्ट मुझे दो पेग में मिलता था, अभी वही इफेक्ट हासिल करने के लिए मुझे दो क्वार्टर पीने पड़ने लगे थी। और जैसे मेरी रोजाना दो क्वार्टर चालू हो गई, पहले जो महीने में पीता था, हफ्ते में पीता था, वो मैंने रोजाना पीना शुरू कर दिया और आखिर आखिर में तो नीचे उतर गई कि वापस चढ़ाने का इतना ही काम बचा था। अब मेरा ये जो प्रोग्रेशन था Alcohol का, ये दूसरे किसी ने अनुभव नहीं किया था। सो लोगों को लगता था, अरे यार पूषण तू ऐसे क्यों पीता है? <coughs> हमारे जैसी पी, शाम को बैठ, एक आधा पेग पी, खाना खा ले, क्या प्रॉब्लम क्या है? अरे लोगों को मेरी जो इमोशनल अटैचमेंट और जो स्पिरिचुअल अटैचमेंट शराब के साथ हो गई थी, मेरे पर्सनैलिटी का जो हैंडीकैप जो हो गया था, इसके बारे में कुछ क्लू ही नहीं था। तो लोगों को लगता था यार you can take it and leave it, it's a matter of will power. इतना will Power नहीं है क्या तेरे में? अरे जो पूषण का will Power बाकी हर चीज में चलता था, खाली शराब में ही आके मेरी will Power नहीं चलती थी। मुझे भी समझ में आ रहा था कि मेरा तकलीफ हो रहा है। अब लॉस ऑफ कंट्रोल होने लगा था। जो शराब ने दोस्त जोड़े थे वही शराब अभी दोस्त तोड़ने लगे थे। जो शराब ने मेरे इंटरव्यूज जीता के दिए थे वही शराब ने अभी मुझे नौकरियां घलाने के लिए मजबूर किया। जो शराब की वजह से कॉन्फिडेंटली मैं लड़कियों से बात करके उनमें से एक को पटा के उसके साथ शादी किया, अब वही शराब की वजह से वही लड़की मेरे को डिवोर्स की धमकियां देके घर छोड़ के जाने की बातें करने लगी। जो शराब की वजह से अपने बाप के साथ में दोस्त की तरह रिलेशनशिप में बता सका, बना सका, वही शराब ने मेरे माँ-बाप के साथ में पूरी तरह से रिश्ता तोड़ दिया। यहां तक कि मेरे बाप ने मेरे साथ दो साल तक बात नहीं की। और आप सोचेंगे कि मैं रास्ते पे घूम रहा था, नहीं। I was working in a very good company. मैं मार्केटिंग मैनेजर करके काम करता था, मैं टाई वाई पहनता था, मैं गाड़ी वाड़ी चलाता था, मेरे हाथ के नीचे साठ सत्तर लोग काम कर रहे थे, अच्छा पगार कमा रहा था, अंदर खोखला था। जो रूप आपने Alcoholism का देखा रास्ते पे, वो एक रूप है, लेकिन ऐसे कई घरों में, ऐसी कई बेडरूम्स में मेरे जैसे कई सारे men and women are struggling with their own alcoholism and their own families are hiding it, क्योंकि it is a matter of guilt and shame. मेरा बेटा शराबी है, ये मेरा बाप अभी 85 इयर्स का हो गया है, अभी तक नहीं बोल सकता है।
आज मैं जो पिछले 25 साल से Alcoholics Anonymous के लिए काम कर रहा हूं, ये काम को अभी जाके उनको ऐसे लगता है कि अरे मेरा बेटा कुछ मीनिंगफुल कर रहा है, क्योंकि जो स्टिग्मा ऑफ Alcoholism, सोचिए ये मेरी अवस्था है तो अगर मेरी बहन Alcoholic होती या मेरी मां Alcoholic होती या मेरी बीवी Alcoholic होती तो उसको कितना कंडेमनेशन होता। क्या उसकी फैमिली उसे एक्सेप्ट करने देती? क्या उसे एडमिट करने देती? नहीं दोस्तों। इंटरनेशनली अगर आप दुनिया में भारत के बाहर कहीं पर भी देखते हो तो Alcoholics Anonymous की मेंबरशिप में सदस्यता 50% मेन एंड 50% विमेन की होती है, लेकिन भारतवर्ष में चालीस हजार मेल अल्कोहलिक्स के पीछे 100 भी फीमेल अल्कोहलिक्स नहीं है रिकवरी में। क्या हमारी भारतीय महिलाएं शराब नहीं पीती हैं? पीती है। ये यंग लड़कियों को पूछ के देखो, 12, 14, 15 साल में आजकल बकार्डी ब्रीजर्स आपके हाथ में आ जाते हैं। आपका शराब के साथ एक्सपोजर बहुत जल्दी हो जाता है और अगर आपका एक्सपोजर होगा तो आपके अंदर Alcoholism हो सकता है। क्या आप में से किसी ने भी यह सोचा था कि मैं बड़ा बनकर डायबिटिक बनूंगा? किसी ने नहीं सोचा था। वैसे कोई भी पीने वाला यह नहीं सोचता है कि बड़ा बनकर मैं शराबी बनूंगा। It is a sickness, plain and simple. जैसे शराब एक दफा Diabetes होने के बाद आप शक्कर नहीं खा सकते हो, उसी तरीके से आप एक दफा शराबी बनने के बाद में आप शराब नहीं पी सकते हो। लेकिन ये होगा कैसे? I have been through various types of treatments. Homeopathy से लेके आयुर्वेद से लेके साइकेट्री तक हर प्रकार की ट्रीटमेंट करने के बावजूद जब मेरी शराब सातत्य से रुक नहीं पा रही थी तो एक साइकेट्रिस्ट ने मुझे Alcoholics Anonymous में भेजा। उसने कहा था कि भाई तुम्हें जो हुआ है ये एक बीमारी है, physical allergy coupled with mental obsession leading to spiritual bankruptcy. यानी कि मेरे शरीर में कुछ ऐसा बदलाव हो गया है कि एक दफा शराब पीना शुरू करने के बाद मैं अपने आप को रोक नहीं सकता हूं। मेरे में एक न बुझने वाली प्यास निर्माण हो जाती है और मुझे और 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 पीने के लिए मजबूर करती है। अगर आप मुझे बोलो चार बाटली पानी की बैठो यहां टेबल पे बैठ के तो मैं नहीं पी सकता हूं, लेकिन चार बाटली बियर की पीने को बोलो तो मैं और चार मांगूंगा। मेरे शरीर में शराब को डाइजेस्ट करने की अलग प्रक्रिया निर्माण हो चुकी है। That is the physical aspect. And the mental obsession, यानी शराब ने शुरुआत के दिनों में दिया हुआ जो आनंददायक जो अनुभव था वो इतना मेरे मन के ऊपर जबरदस्त उसका पकड़ा है कि मैं सोचता हूं कि मुझे वही चाहिए। वो बारिश की खुशबू आई तो मुझे वो पहली शराब याद आ जाती, ये, ये मुझे कुछ क्रिकेट की मैच जीती, मुझे शराब की याद आती है। कुछ दुखद कुछ घटना हुई, मुझे शराब की याद आती है। There are 16,000 different signals that take me back to the thought of alcohol. इसका मतलब दिन भर मेरे मन में किसी ना किसी प्रकार से शराब की तरफ जाने के या शराब से दूर जाने के विचार ही चलते रहते हैं। That is mental obsession. और अगर एक तरफ फिजिकल एलर्जी और एक तरफ मेंटल ऑब्सेशन, इसमें अगर मैं फंस जाऊं तो इस कैंची में जिंदगी के टुकड़े टुकड़े होने लगते हैं। अपने ही घर में चोरी करनी पड़ती है, अपने ही बीवी से झूठ बोलना पड़ता है, अपने ही काम पे जा नहीं सकते हैं, अपने ही बच्चों से नजर चुरा के जीना पड़ता है। You lose your self respect, self worth, you lose your friends, you lose your community and you lose your faith in God. आप अकेले, आइसोलेटेड और सब दुनिया से टूटे हुए व्यक्ति बन जाते हो। और फिर हम सोचते हैं, अरे ये आदमी खुल के बात क्यों नहीं करता? अरे कैसे खुल के बात करेगा? ही डजेंट कंसिडर you कि कोई आपको, कोई आप उसको समझ ही नहीं पाए, उसके घर का आदमी कोई समझ नहीं पाया उसको क्या हुआ है, वो खुद नहीं समझ में आया, आया है उसको कि वो ऐसी क्यों शराब पी रहा है। वो क्या बताएगा? Because he doesn't know what to tell you, he is thinking कि कुछ ना कुछ तो कारण होगा मेरे शराब पीने का। और फिर वो बहाने बताना शुरू करता है, मेरी बीवी खराब है इसलिए मैं पीता हूं, मेरा जॉब खराब है इसलिए मैं पीता हूं, मेरा पैसा मुझे पुरता नहीं इसलिए पीता हूं, मेरे दोस्तों ने मुझे दगा दिया इसके लिए मैं पीता हूं। क्योंकि even he doesn't know why he is drinking like this, he has to find justifiable excuses to support his drinking. और इसलिए वो झूठा, मक्कार, सेल्फिश, कभी भी वर्ड नहीं रखने वाला, ऐसी उसकी इमेज बनते जाती है दोस्तों। But the real truth is, he is as lost and confused as you are trying to treat him. So हम हमेशा सोचते हैं कि बेचारे शराबी की बीवी तो देखो, बच्चे तो देखो, कितने हाल होते हैं उनके, कितना हाल है, इसको दिखाई नहीं देता क्या? उसको दिखता है। वो रोज शायद रोता भी होगा, उसके अंदर ही अंदर he must be bleeding because he doesn't want. मैंने कभी जिंदगी में शराब इसलिए नहीं पी कि मेरी आंख, माँ के आंखों में आंसू देख सकूं या मेरे बीवी को तकलीफ हो जिसको मैं प्यार से शादी करके लाया था। मैं तो शराब पीना जा रहा था क्योंकि बिगर पिए कैसे जीने का इसका संतुलन ही मेरा छूट गया था। But nobody understood this. और इसी वजह से लोगों ने सोचा कि ये सोसाइटी में रहने लायक नहीं है, इसे उठाओ और ट्रीटमेंट सेंटर में डाल दो।
ऐसे कई सारे लोगों को आपने देखा होगा जिनको हमने समाज से उठा के कहीं ना कहीं ट्रीटमेंट सेंटर में डाल दिया और बोला खुश, अभी चार महीना शांति से जी सकता हूं। दोस्तों, it is only because we haven't understood the nature of this disease. So what does Alcoholics Anonymous do for you? Alcoholics Anonymous तीन तरीके से काम करता है। Alcoholics Anonymous is a fellowship of men and women. ये आदमियों और औरतों की एक फेलोशिप है। कई लोग इसे सेल्फ हेल्प ग्रुप बोलते हैं, but it's not only a self help group. हम लोग, हाँ जरूर है कि हम लोग साथ में मिलते हैं, मीटिंग में बैठते हैं और एक दूसरे का इस प्रकार से अनुभव कथन करते हैं। अब मैं अभी समझ लो कि ये व्यक्ति यहां पर खड़ा है, मैं उसको जाके पूछने वाला नहीं तू शराबी है क्या, तूने घर वालों को मारा है क्या, तूने नौकरी घलाई है क्या, मैं नहीं पूछूंगा। मैं सिर्फ अपनी कहानी बताऊंगा और अगर उसकी कहानी मेरे कहानी जैसी ही है तो वो जानता है अंदर ही अंदर के मेरे परेशानी से छुटकारा मुझे यहां मिल सकता है। So our program is of attraction, not of promotion. And then he will get pulled कि भाई शराब ने इतना पीटा हुआ रहता है व्यक्ति को कि उसको छुटकारा चाहिए उसमें से, और वो छुटकारा हम देने के लिए उसके लिए हाजिर है। और हम कोई उपदेश नहीं करते, हम कोई दवा दारू नहीं करते हैं, हम सिर्फ हमारा अनुभव कथन कहते हैं कि दोस्त मैं समझता हूं तेरी वेदना क्या है, मैं समझता हूं तेरे को इस तरह से क्यों पीना पड़ रहा है और तू इसमें से बाहर निकल सकता है, क्योंकि तेरे सामने मैं एग्जाम्पल हूं, मैं बाहर निकल के आज 26 साल हो गए मैं बाहर हूं, तो तू क्यों नहीं, तू भी रह सकता है। And we give hope and strength. So खोए हुए शराबी को पहले तो हम लोग एक कम्युनिटी देते हैं, ये कम्युनिटी जहां पर वो खुल के उसकी वेदनाओं के बारे में बात कर सके। फिर हम उसको 12 स्टेप रिकवरी प्रोग्राम देते हैं। This is a spiritual program which largely leads the alcoholic into accepting his problem, analyzing his problem, discussing his problem with somebody else, making amends for whatever wrongs he has done, and taking spiritually maintenance conditions so that he doesn't have to go back to drink. दोबारा उसे पीना नहीं पड़े, इसके लिए उसको ये कार्यक्रम होता है। और तीसरा भाग, एक दफा वो मुक्त हो जाने के बाद में उसने अन्य मद्य पीड़ितों को मुक्ति के मार्ग पे लाने का प्रयास करना है। सो इस मेथड से वो खुद को भी बचाए रखता है और अन्य पीड़ितों को भी मार्गदर्शन करता है बाहर आने के लिए। सो ये थ्री डायमेंशनल प्रोग्राम फॉलो करने की वजह से ना कि वो खुद शराब से दूर रहता है, बल्कि उसके जीवन में एक प्रोफाउंड पर्सनैलिटी चेंज होता है। दोस्तों, मैं वही पूषण हूं जो सुबह साढ़े नौ बजे पहला विचार ये करता था कि घर से बाहर निकल के पहला एक ड्रिंक लूं तो ही मैं ऑफिस जा सकूं, और तो ही मैं अपने बीवी से बात कर सकूं, और तो ही मैं अपने बॉस के सामने खड़ा रह सकूं।
लेकिन आज आप सब लोगों के सामने यहाँ पर खड़ा होके वही पूषण बोल रहा है कि दोस्तों मेरे अंदर वो सब गुण थे ही, ये तो मैं सोचता था कि बगैर शराब के वो बाहर नहीं आ सकेंगे। So it was Alcoholics Anonymous who introduced me to my true self and gave me the power and purpose to live a useful and good life. दोस्तों, ये सब मेरी कहानी बताने के बाद में मैं आपको एक आखिरी सवाल पूछने जा रहा हूं। Can we have the third question please? भूल गए क्या? सो, क्या आपने किसी शराबी को देखा है? Do you know any alcoholic? क्या कोई प्रॉब्लम ड्रिंकर को आपने देखा है? कहीं आपके बगल में होगा, आपके बेटे का दोस्त होगा, आपका रिश्तेदार होगा। Okay, so almost 80% of the people know or have experienced at least one or more alcoholic. लेकिन हमने किया क्या? हमने रास्ता बदली किया और हम चले गए, क्योंकि शराबी के मुंह कौन लगेगा, इसको कौन बताएगा, और इसने गाली गलौज की तो। I completely understand. अगर मैं ट्रेन में से आ रहा हूं और मेरे बाजू में अगर शराब से धुत शराबी बाजू में खड़ा है तो मैं भी उसको Alcoholics Anonymous के बारे में नहीं बताने वाला हूं, because he is totally unpredictable. वो कैसे बिहेव करेगा, क्या बोलेगा, कोई बोल नहीं सकता है ना। लेकिन आप एक काम जरूर कर सकते हो, you can contact Alcoholics Anonymous anonymously. आप उसके बेटे हो, बीवी हो, बाप हो, जो भी हो, आप Alcoholics Anonymous के हेल्पलाइन नंबर पे कांटेक्ट करके बता सकते हो कि भाई मेरे पहचान में एक अमुक अमुक लड़का है, उसका नाम पूषण है, वो यहां यहां पर रहता है, उनका ये नंबर है और ये शराबी है ऐसा मुझे लगता है, लेकिन मेरा नाम नहीं आना चाहिए। आप देख लो इसको क्या मदद कर सकते हो। So these are the contact details, please note them down, please circulate them among all your friends, क्योंकि मेजोरिटी ऑफ the लोगों को मालूम नहीं रहता कि ऐसा शराबी सामने आया तो करने का क्या। All you have to do is inform Alcoholics Anonymous. और जब भी आपका ये आता है तो हम जाके बताते नहीं कि भाई तेरे बाजू वाले ने बताया या तेरे बीवी ने बताया। We go and approach him directly by talking to him directly about our experience. क्योंकि Alcoholics Anonymous को लीड्स आते हैं वो ढेर सारी तरीके से आते हैं, डॉक्टर्स से आते हैं, फैमिली मेंबर से आते हैं, सोशल वर्कर से आते हैं, ह्यूमन रिसोर्स प्रोफेशनल्स के पास आते हैं, पॉलिटिशियंस के पास से आते हैं, स्कूल टीचर्स के पास से आते हैं। क्योंकि ढेर सारे बच्चे जिनके ग्रेड्स ठीक नहीं रहते, जब बच्चे जो जाके पूछते कि क्या प्रॉब्लम है, तो समझ में आता है घर में बाप Alcoholic है या मां Alcoholic है, तो बच्ची का ध्यान ही नहीं लगता है पढ़ने में, तो वो टीचर के साथ बात करती है एंड वो teacher will inform Alcoholics Anonymous. So Alcoholics Anonymous is a free resource to the community. पांच पैसे का खर्चा नहीं होता है। Alcoholics Anonymous is free, membership is free, all the help provided is free. एक रुपए का खर्चा नहीं है किसी को भी। It is a resource for the community and I urge and request all of you to use it to the best of your ability. Thank you very much for giving me a chance to share.
Okay, so we have some questions on WhatsApp. Uh, sir, would you like to answer that?
Certainly.
Thank you. Uh, uh, the audience would like to know, where are these meetings conducted in western suburbs?
Uh, सबसे पहले तो Alcoholics Anonymous यानी ए ए करके पहचाना जाता है। Uh, आप गूगल पे अगर डालोगे ए ए तो more than hundred thousand pages open with A A. अगर आप ए ए मुंबई डालोगे तो भी सैकड़ों पेजेस खोलते हैं। अगर आप ए ए गोरेगांव या वेस्ट मुंबई अगर डालोगे तो वेस्ट मुंबई का पोर्शन जो है ये बांद्रा से लेके विरार तक ढेर सारी मीटिंग्स होती है। इनफैक्ट हमारे अंधेरी से गोरेगांव के परिसर में लगभग चालीस से पचास ए ए के ग्रुप्स है। सो, अगर आप इंटरनेट फ्रेंडली है तो इस मेथोडोलॉजी से जा सकते हो। दूसरा, जो हेल्पलाइन नंबर दिया वो हेल्पलाइन नंबर अगर आप कांटेक्ट करते हो तो they will provide you the nearest A A group to your house. यानी आप अगर गोरेगांव ईस्ट में रहते हो तो गोरेगांव ईस्ट में आप कहां जा सकते हो वो आपको बताया जाएगा। तीसरा, यूजुअली, अ, ये सभी जो चर्चेस है इन्होंने ए ए को जगह फ्री दी हुई है, क्योंकि, अ, as early as in nineteen fifty five the Pope had recognized the role of Alcoholics Anonymous, क्योंकि ये विनामूल्य सेवा है तो चर्च ने सोचा कि नहीं ये विनामूल्य सेवा है तो हम भी इनको जगह भी विनामूल्य देंगे। तो आज म्यूनिसिपल स्कूल्स में और चर्चेस में विनामूल्य जगह ए ग्रुप्स को मिलती है, जिसके वजह से आप कोई भी चर्च में भी पूछोगे तो वहां पर यूजुअली एक आधा ए ग्रुप चलते ही रहता है। So it is quite easy to find Alcoholics Anonymous in your community.
Fine. Thank you, sir.
Thank you.
Thank you.
Have a wonderful day.